मित्रों एक बार फिर से कोविड ने दस्तक दी है अभी हमारा प्रदेश सुरक्षित है लेकिन नए वेरियंट कि एंट्री हमारे देश में अब हो गई है अधान मंत्री जी ने भी मिष्टार से बैठक करके दिर्देश दिये है आज मैंने भी कोविड को लेकर एक इच इस्तरी बैठक की है अभी पैने खोने की जबरत नहीं है घवराने की आवसकता नहीं लेकिन सावधान रहने की बहुत जरूरत है और इसलिए हमने तेह किया है बूस्टर डोज अभी तक जिनको नहीं लगा है उनको बूस्टर डोज लगाना प्रारंब किया जाएगा और पर्याप्त मात्रा में डोज हमको मिल जाएगा इसके लिए हमने पहल प्रारंब की है मौकडिल हम 27 दिसंबर को करेंगे जिसमें अस्पताल अस्पताल में जवस्ताएं आक्सिजन हमारे दवाईयां और कोविड से निपटने के लिए जितनी आवसक तैयारियां है वो सारी की सारी तैयारियां माकडिल के माध्धम से भी हम देख लेंगे भगवान ना करें लेकिन अगर जरूरत पड़ जाए तो हमको कोई कटनाई का सामना ना करना पड़े इसलिए तैयारियां आवसक है भीन भाड़ वरे इस्थान पर सावधान रहने की जरूरत है इसलिए कोविड एप्रोप्येट बहेवियर की आदत डालने का मैं प्रदेश की जंता से यही अपील करना चाहता हूँ धवराने की जरूरत नहीं है कि सावधान रहें बूस्टर डोज जरूर लगाएं जिनने नहीं लगवाया जरूर लगवाएं